Hello friends, आज मेरे साथ स्वीट Gulab Jamun बनाने के लिए चलिए मेरे साथ मेरे किचन में हम बनाएंगे बहुत ही लाजवाब tasty Gulab Jamun. Friends, ये मैंने एमटीआर का जो रेडी मिक्स आता है उसको लेकर मैंने यहाँ पर उनमें जैसे इंस्ट्रक्शन था पानी के साथ गूंद के और सॉफ्ट करके बिल्कुल पाँच मिनट के लिए, पाँच दस मिनट के लिए इसको ढक के रख दिया। तो देखिए कितना सॉफ्ट है। अब मैं यहाँ पे ये थोड़ा सा ऑलिव ऑयल ले रही हूँ। एज I always say मैं ऑलिव ऑयल यूज़ करती हूँ, तो ये ऑलिव ऑयल मैंने लिया है ताकि मैं इसे अपने पाम में लगा के सॉफ्ट सॉफ्ट गोल छोटे छोटे बॉल्स बना सकूँ। और इसे बहुत ज़्यादा हार्ड हाथों से नहीं करते हैं, सॉफ्ट हाथों से ही गोल बनाएंगे। एंड आप देख रहे हो मैं बहुत ही सॉफ्टली उसे सर्कल करने की कोशिश कर रही हूँ। और ये छोटा सा बॉल बना के उसको फिर हम क्या करेंगे, हम इन सारे पूरे जितना भी मैंने अभी ये बैटर बनाया है इन सब का पूरे का मैं ऐसी छोटे-छोटे बॉल्स बना लूँगी। साइड में तब तक ऐसा करते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए ये मैंने WOK में आ, जो ऑलिव ऑयल है उसको ऑलरेडी रख दिया है गर्म होने के लिए। और आप अगर गैस को देखोगे तो गैस जो है वो सिम पे है, राइट। तो ये यहाँ पर मैंने क्वीन के सौटे पैन में ये मैंने चीनी लिया, तो जितना दो पैकेट मैंने लिया था उस हिसाब से मैं ये दो कटोरी जो है वो चीनी ले रही हूँ। और उसी तरीके से इसमें एक सवा कटोरी मैं पानी डालूंगी ताकि इसकी मैं चाशनी बना सकूं जिसमें मैं Gulab Jamun को डिप करूंगी शुगर सिरप को बनाने के बाद। तो फ्रेंड्स ये मैंने गैस को ऑन कर दिया है एंड अगेन गैस जो है वो मैंने मीडियम पे रखा है। ये मैंने चार इलायची इसमें तोड़ के डाली और ये बिल्कुल ही हर्बल हल्दी है जो एक्चुअली मेडिसिनल है, जो मैं दूध में डाल के पीती हूँ फॉर the colour. ये मैंने WOK में जो रखा था ऑयल मैं चेक कर रही हूँ गर्म हो गया है, तो इसमें अब मैं सारे बॉल्स जो मैंने बनाए थे वो डाल रही हूँ। फ्रेंड्स Gulab Jamun है तो उसे तो तलना ही है, लेकिन WOK जिसमें मैं तल रही हूँ उसमें तलने का ये फ़ायदा है कि यहाँ पर सेवन लेयर्स हैं इस स्टील के बर्तन में, तो किसी भी यूटेंसिल का कोई भी यहाँ पर जो गंदगी है वो नहीं आती है। दूसरा इम्पोर्टेंट ये है कि इसमें एक बीच में ना फेराइट का मैग्नेटिक स्टील का लेयर है, जिसके कारण जो ऑयल हम फ्राइंग के लिए यूज़ करते हैं ना फ्रेंड्स, तो वो ख़राब नहीं होता है। और आपको जैसे मैंने बताया कि मेरा जो गैस है वो सिम और मीडियम के बीच में ही रहेगा यहाँ पर, तो ऑयल जो है वो हीटअप भी हो जाता है, लेकिन एक्सेस हीटअप नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर इस बर्तन में हीट जो है वो अच्छे से हर तरफ इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो रहा होता है। और आप अगर देखोगे तो उसका तला जो है थोड़ा सा फ्लैट है, तो ये बहुत ही अच्छा यहाँ पे आपको फ्राइंग इफेक्ट देता है एंड साथ-साथ ऑयल जो है वो ख़राब नहीं होता। तो फ्रेंड्स, ये मेरा पहला लॉट जो है Gulab Jamun का फ्राई होके रेडी हो गया है। तो इसी WOK के साथ, इस कढ़ाई के साथ ही एक ये एडिशनल मेरे पास लोटस रैक है, जिसमें कि जो भी अभी मैंने Gulab Jamun तला है इसको मैंने इसके ऊपर रख दिया, तो एक्सेस ऑयल जो है वो वापस WOK में ही आ जाता है। इसका मतलब ये है कि आ, कोई भी एक्स्ट्रा ऑयल जो है कहीं इधर-उधर नहीं होता, वापस WOK में आ जाता है। Gulab Jamun से सारे ऑयल अच्छे से छन जाएंगे और फिर मैं उसे जो है चाशनी में डालूंगी। तो आपने देखा कि कितना ज़बरदस्त कलर आया है और फिलहाल सारे बॉल गोल गोल ही बने हैं Gulab Jamun. एंड आप साइड में अगर देख रहे हो तो मेरा चाशनी जो है वो उबल रहा है, सिमर हो रहा है। मैं इसे चेक कर चुकी हूँ बीच में, ऑलमोस्ट ये होने ही वाला है। एंड ये मैंने सेकेंड लॉट जो है Gulab Jamun का मैंने इस WOK में डाल दिया। और वैसे तो देखने में अभी इतना यम्मी लग रहा है, बट यस इसमें अभी स्वीटनेस अंदर जाना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मेरा जो चाशनी है रेडी हो गया। ऑलमोस्ट एक तार, पूरा एक तार नहीं बनाया था मैंने, एक तार से कम का चाशनी बनाया था। और देख रहे हैं हल्दी के कारण कितना लाजवाब कलर आया है और फ्लेवर जो है वो उसमें है इलायची का। तो फ्रेंड्स ये मैंने अपना पहला लॉट जो है वो चाशनी में डाल दिया है। क्योंकि सिरप जो है अभी-अभी बना था, गरम है, और जो सौटे पैन में, क्वीन में सौटे पैन में ये फ़ायदा है कि वो हीट जो है ना रिटेन करके रखता है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, मैं इसका लिड जो है वो बंद कर दूंगी ताकि ये अच्छे से सिरप को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर ले।
देखिए फ्रेंड्स, कितना लाजवाब लग रहा है ना Gulab Jamun एंड पूरा गरम गरम। सो अब मैं इसे यहाँ सिरप से निकाल के अपने जिसमें मुझे रखना है मैं उस अपने बर्तन में इसको रख रही हूँ। और ये मेरा पहला लॉट तैयार है। दूसरा लॉट जो है वो साइड में ऑलमोस्ट फ्राई हो गया है, जिसे मैं निकालने वाली हूँ इसे निकालने के बाद। और फिर थर्ड लॉट, तो दो मेरे एमटीआर के रेडी मिक्स में इतने सारे Gulab Jamun बन जाएंगे। और फ्रेंड्स, ये पहले लॉट में मैंने थोड़े बड़े-बड़े बना दिए थे, हम चाहे तो थोड़ा छोटा कर सकते हैं, क्योंकि आपने भी नोटिस किया होगा कि ये तलते समय थोड़े फूल जा रहे हैं, साइज इनका बढ़ रहा है। बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे। और फ्रेंड्स, अब ये सेकंड लॉट है, मैं डाल रही हूँ। आप देख रहे हो एक दो का शेप थोड़ा बिगड़ गया है, बट नेवर माइंड, टेस्ट तो Gulab Jamun का ही आएगा, राइट। तो सेकंड लॉट अगेन उसी तरह मैं सिरप में डाल रही हूँ और फिर मैं थोड़ी देर के लिए इसको बंद कर दूंगी। अभी भी चाशनी गर्म है क्योंकि क्वीन जो है वो बहुत देर तक, ये भी स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है, तो बहुत देर तक हीट जो है रिटेन करता है। तो गर्म होगा तो बहुत अच्छे से चाशनी को अंदर एब्जॉर्ब करने में मदद करेगा। तो फ्रेंड्स, ये अब मेरा लास्ट लॉट है जो मैं निकाल रही हूँ। तीनों मेरे फ्राई हो गए, सोक हो गए सिरप में, और मैंने उन्हें फाइनली जिसमें रखना है उस बर्तन में सारा मैंने ट्रांसफ़र कर लिया। तो देखा फ्रेंड्स, कितनी आसानी से, कितने कम समय में और सारे न्यूट्रिशन को इंटैक्ट रखते हुए यहाँ पर हमने एक बहुत ही टेस्टी स्वीट Gulab Jamun तैयार किया है। जितना देखने में लजीज लग रहा है उतना ही खाने में भी लजीज है। तो ये सिरप जो बाकी बचा हुआ है मैं इसके ऊपर ही डाल देती हूँ एंड ताकि अगर कुछ भी गुंजाइश हो तो वो उसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा। एंड अगेन मैं इस बर्तन को भी थोड़ी देर ढक के रख दूंगी। जो भी हीट होगा उस हीट के कारण Gulab Jamun के अंदर रस अच्छे से पेनिट्रेट कर जाएगा और वो Gulab Jamun हमारा बहुत बहुत टेस्टी होगा। Thank you friends, ज़रूर ट्राई करिएगा।